चर्चाल करते हैं जो है पुछ खास मुद्दों कि घूरी बात कर लियों था। हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार और जाने-बवाने पत्रकार भी यहां पर से संतोस मिस्राजी तो चलिए यहां पर एक छोटी से सुरुबात करते हैं चोटी से सुरुबात ऐसी कि एक वरिष्ट पत्रकार होने के साथ साथ कोतमा नगरपाल का छेत्र के नागरिक भी हैं और एक बोटर होने के साथ यहां पर जो छेत्री नागरिक होने का और आमजन का जो जीवन है उसको ले करके उससे जुड़ी हुई कई कडिया जो लगतार हम देख रहे हैं आज कि किस तरह से हमें विशंगतियों का सामना कर करना पड़ रहा है कभी लोकल ट्रेनों को लेकर तो कभी छेट्रीकास को लेकर तो कभी हमारे मुझ सुद्धाओं को ले करके है कि इसके बाद यहतरा कई सारी चर्चा है जिने आज हमें करना है तो ऑज हम सुड़कर karışते हैं यहाँ पर संतोजति सब पहले तो मैं यह जानन परचित करना है। भूबत धन्दबाद आपको राजकुमार भाई, भीकास अपने किसको कह सकते हैं, जहां सिक्षा की सुभधाएं नहों, स्वास की सुभधाएं नहों, साधन नहों आवा गवन के, जो दिन मान कार चल रहे हो, वह आप देख रहे हैं किस तरह को बतता हैं, क कोने काम उनको काम काम दे रहे हैं जो इसका पूरा सिस्टम से मानिटरिंग का काम कर रहा है तो, अब है तो सर जी तक तरह आज हाला चारा का यह है कि यह ड़ाक्टर नहीं है मरीज वह जा रहे हैं तो उनको अनल livres दो पहले हम लोग शापा भी ख़वार में कि दबाईयां बाहर पड़ी हुई है भील चेर नहीं है जो है उसको कवारे पड़े हुए हैं उसके बाद फिर निकाला भी दा बाहर यहां डाटर मनुश्मार कुप्ता साहब है तो जो अपने संसाधनों से या अपने स्वैम के स्रोतों से कह सकते हैं उसको या खुद बुखार से विवाखर से संध्हटों लोगों से का जाए डोनेशन ले करके या सायोग ले करके और कुछ सुभाएं दिनने को प्रयास करें चल रहा है किसी तरह चल रहा है यदि कं सकम सब्सक्राइब इस सिस्टम है सिक्षा के बाद स्वाष्थ यह दोनों यहां प मुद्दा बनके रहा जाता है वो यह स्वास्तों विधाओं को लेकर कि मुझे एक बात आदाए कि जब करोना काल चल रहा था तो उस वक्त आपने भी आपने भी देखा होगा कि काई सारे लोगों ने अस्पतालों में जो है तो एंबुलेंस दी कि हमदान पुर्ण कर रहे है तो दान करने के एक तरीका तो ठाव लेकिन कुछ सामय बाद एक सक्ते और सामने आया कि लोगों ने अपनी अपनी अबुलेंस वापस ले लिए ती ऐसा कुछ मैंने सही है मैं सहमत इस बास से लेकिन आखिर कम सका मैं यहां के समाश सेवियों ने मदद तो किया ना यदि हमारे जो महान नेता उन्हें लड़ाई क्यों लड़ी थी आजादी की ये तो पहले भी शलता था कि लोग बिमार पर रहे हैं दवाईयां नहीं मिल रही हैं मर जा रहे हैं कोई उसरा भी सेट साहुकार होते हैं दान दाता होते थे वो लोग मदद करते थे जो पचा के अपने भाक से बचके हमारे देश के महान नेता हुने इसलिए लाई उल्ड़ी भी कि हम इस देश जब हमारे देशा आजादेश होगा तो लोगों को हम हैं हैं बेहतर सुलधा सुलधाएं तो आवालने सुलधाएं शिख्षा की सुलधाएं उप्रत कराएंगे आज इस महा देस में स्वास्ट वीवङग की फीजिदी क्या है पूरे आप देख लीजिए पूरा पूरे प्रदेश में देख लीजिए आप किसी भी सरकारिया सुताल में आपको बिग्याबंद की बोर्ट से मिलेंगे नेता बंती उद्खाटन करेंगे लेकिंगे सुधाएं अभी हमारे आप जहां को बीमार पड़ता है तो हम ले चाह कि अपने एक डिपूट किया हुआ है वही बड़ी पदस्थ हैं यहां को अटेश कर दिया जो यहां कि ब्यमो है डाक्टर की अल्दिवान सहाब हो खुद मलगम पदस्थ हैं आपने उनको यहां कि ब्यमो बना कर रखा हुआ है तो ऐसी इस चीचिए में किसकी जिम्मेदार है यहां कि जो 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 नेता है जो पॉबलिक की बीच में जाते हैं जिनको इन से सरोकार होना चाहिए तो मौन धोरन कि यह बैठे हैं अब हम परसासन को क्या दोश्थ दें मताई यह सियमचों को क्या कहें क्लेक्टर क्या कहें तो अपने सरोतों से कहीं यहां से डाक्ट हो जाता है कभी कोई मंत्री आए कभी कोई विधायक आए लोकारपन हो रहा भूमी पूजन चल रहा है क्या सिस्टम क्या है इसका अब साड़कों की हाला तो आप देख रहे हैं पिछले कुछ महिना पहले हमारे प्रदेश के मानी मंत्री जी जिनका ये ग्रह जिला भी है परम जो अपना बशी स्टेंड है वहां से हो करके और ये सुकला धाबा बस्खली शौराहे तक रोड़ बननी है साड़े साथ किलो मीटर का उसका उनने भूम पूजन किया और बड़े-बड़े सपने दिखाए उनने उसमें तो हम भाजपा के तो बड़े-बड़े नेता भी थ लगना चाहिक भी किसी बड़े नगर में या किशी बड़े दगार वालके में प्रवेत कर रहे हैं उसके रासी आई है जिसमें जंगल डिपो से ले करके और ये अंडर विष के चिराहे तक बनना है डामर रोड और वहां से ले करके और कि अपने कह सकते हैं जो के रहा नाला है वहां तक बनना है डवाल रोड बीच में और बीच में उसका तीन फिट का उसको बोलते हैं डिवाइडर उसके बीजली के पूल सिप्ट है पूरा सिस्टमेटिक धंग से कि यहां पर विवस्था से करके डिवाइडर वगएरा और हैं और वह पूरा बना है संदरी करने के नाम पर तो जब मानी मंत्री जी ने यह मद्वद यह सासन ने उस सड़क का इस्टमेट त्यार कराया होगा तो समंधित विभाग के अथकारियों ने उसका पूरा सर्वे किया होगा कि कि कितना पहले हमारी रोड सी प्रवड कि कितन और मौपजा देना पड़ेगा लोगों को अगर हम तोड़ेंगे तो तो मैं समझता हूं कि साइद भीभाग ने यह माना कि जो हम पचासा के लिए जो पैसा पहले दे चुकि है मौपजा उतने हमारा काम चल जाएगा तो उतनी किसाफ से इस्टमेट बनाई अब आज रोड शमनों सोनी जी वह भी उसका भी रोड की है तब लोगो ने आया बात में उसमें कोशी चीजें होई और बिजली के बिना पॉल स्ट्रिफ्ट की आप रोड बनाना शुरू कर दिये आज भी आप देख लिजिए कि बीच रोड में बिजली के पॉल है मैं समझतों दुनिया के पहला ऐसा सड़क होगा जिसमें बीच रोड में हैंड पंप लगा हुआ है इसमें अब आज कहीं पर आप रोड बना दिये हैं कहीं पर आप छोड़ दिये हैं कहीं पर आप मिट्टी डाल दिये हैं कहीं पर आप बन रहा हैं आप किसी गरीब का होत तो अब तक नोटिस के बाद टूट चुका होता जब बड़े लोगों के उपार आती है यह मामला तो सब एक हो जाते हैं हम नहीं कहते हैं तो आप सामने देख रहे हैं गुणबत्ता क्या है आप भी देख रहे हैं और जो यहां के हमारे बड़े चमतकारी के इंजिनियर माने जाते थे दुवेदी जी आज वेस्टी हो है तो आपको चांगे सपन दिखा देंगे हैं सेर करने के लिए तो यह सुनने वाला नहीं है कोई हम लोग अख़वार के लोग है आप लोग है हम लोग समाचार चापते ह कई बार हमको प्रताबन में चेलनी पड़ती है जिए वह सामाजी के रूप से हो चेहे तो ओन तरीके से हो और फिक्ष्यकार में सब्सक्राइब करने के बाद उसके बाद उन्हें जारी किया है और जब सारी चीजे हो गई तब आपने काम सुरू किया है हाँ अब ठेके सार से बात करिए तो उनका कहना साब हटाना मेरा काम नहीं है तो आप काम तो यह भी होना चाहिए ना कि जहां है आप बना दिये दस फिट जब अधिमान हर जाए एक बार सिस्टम हो जाए तो हम नही यह चिति है यहां की है अभी हाल फिल जो है तो महघाई के दोर है उस महघाई के दौर के बीश से जो है तो कहीं निपर हर पर बहुत जो ऊच रहा है अब वहां पर भी वह ट्रेन बन नहीं तो इसके लिए यहां पर के छेटरी जन पजनेदी विदायक जी आपके लगभग आप सबी करीबी भी हैं तो क्या आपको नहीं लगता कि कभी नहीं आवाज उठानी चाहिए और इस पर कोई पहल होनी चाहिए क्योंकि महंगाई है पहले हम बाइक से सफर कर लेते थे अपने स्याधन सन्याधन लेकिन अब इतनी महहगाई कैसे सफर करेंगे तो इस पर क्या पहलो होनी चाहिए देखिए मैं पहले आप बढ़ाई देते हूं कि आपने सबसे जो महत्मों मुद्द है आम जंता का आपने उस मुद्द्दे को जिसको लोग उठाने से बचते हैं आज आप देखिए करोना काल के नाम पार या करोना काल के कारण पूरे भारत पे ट्रेने बंद की गई उसके बाद करोना चला गया नेताओं की बड़े रहली हैं लाख लोग उसमें सामिल हो रहा है तो आप तो यह मान लिया गया गया गी जो कि मास की भी अनवार नहीं कर दिया गया है खतम कर दिया गया अब कोई चीजी नहीं है तो ट्रेने चलनी चाहिए अभी एक सपना दिख निकाल रहा है जलवारा के पास कहीं पर बूर से ट्रेने आप निकाल रहे हैं वो कैसे जा रहे हैं तो जहां आप का सब्सक्रार के लिए नहीं होती ना सरकार जन कल्यानकारी कामों के लिए होती है इस महादेश में हमारे बड़े बड़े नेताओं ने देश को आजादी सि कि हमारी सरकारे जन का लेंगारी काम करेंगी जनता को राहत देंगी तो वो तो आप हो नहीं रहा है तो सरकार अपना प्योसाई कर रही है और ट्रेने बंद करने का जो बड़ा करण मुझे समझ में आता है जो मैंने लोगों से बात किया हो रहा है कुछ हमारे भाच्पा कि मि इतर पेट्रॉल में जब ट्रेने चलती हैं तो उसका खबस कम होता है लोग ट्रेनों से अधर करते हैं अब आपकी मजबूरी है तो आप शाडोल जाना है तो आप बाइक से जाईए यह परिवार से जाना है तो आप कार से जाईए तो जहाँ आपका वीज दूनी चालिस व करा कि मुपत का रासन मुपत का ये मुपत का वो तो इसे लोग अकर्मальной भी हो रहा है उमारा सार्म SAKTी है जो मान व सर्म है वो भी धिद्रजाया हो रहा है और आम जंदा को महंगाई से कष्टी हो रहा है अब आज कोतमा जैसे शेत्र में जो ये कोलांचल बेल्ट माना जाता था लेकिन आज धिर्दिकालियां बंद हो रही है और ग्रामी नंचलों का ये शेत्र है और कोतमा का जो बाजार है पूरी तरह से गाओं के लोगों को पर डिपेंड हैं जब ट्रेने नहीं चल कारण लोग नहीं आ पा रहे हैं अज आप देख लिए जो चल रही है तो कोतमा से बिजरी किराया है दस रुपिया लेकिन आपको यहां जाना पड़ेगा तीस रुपए दे करके वह भी मुस्किल से एक ट्रेन है बरतमान में अब आप देखिए कोतमा में सवेरे सटल चलती पिर साम को आती थी एक ट्रेन रिवा वाली एक डियमो फिर विरस्वाद दो ट्रेनर रात में जाती थी जो भी चल रही है और यह वापस लूटती थी तो आपके बिजरी की हो गए बैहा टोला हो गए कटकोना हो गए हर्री हो गए यह इस चेटरी धर्माली जापका हरा जाता है और जैसा कि कोटमा बिधान सब्सक्राइब नहीं जाता है लेकिन छेत्री विधायक होने के नाते और जैसा कि कोटमा बिधान सब्सक्राइब तो कहीं न कहीं पर आज देखा जा रहा है कि वैसे मुद्व को लेकर के सामने नहीं है कहीं पर ने बिधायक जी ने तो एक आंदोलन चलाया था और मनंदगड में वाच्छोटा नाकपूर के पास वहां मनंदगड के लोगों के लेकर जो कि एक ही रूट है यह चिर्मीरी स जाने है और कोत्मा के भी हमारे जुँ लोग थे उन सब लोगों नीएक का रिकर चलाया था है रेल को का आंदोलन रेल हुंदे रोगी ठीक संगरत किया था उनने और साइद कहा गया था कि साथश्ञारी नहीं होगा हम कूस्ना कर सकते तो यह मामला का लेविल का है मामला है मंत्री लेविल का तो हमारे यहां को सांसा जिनको हम लोग ने चुना है छेत्र ने तो भास्पा की आईटी से लिकार करता हो गई हैं वो योगी जी के मुखमंत्री बने पर ट्यूट कर रही है जो मैं उनके ट्यूटर हंडिल खंगाला उस पर कहीं पर नहीं लिखा हुए को म बताएगा कोई बरत्मान बताएगा लेकिन एक ब्रिक्ति ने भी संगर्स के नाम पर कुछ नहीं किया अब आप कलपना करिए कि कल माले यह इस इतके सामान हो जाए या लोग दवाव में या उनकी करपा से माल अपर मान सकते हैं माले भार सरकार के ट्रेने चलनी सुरू हो तो यही नेता आपने घर से घंडी में उस घंडी बां से डाल करके आ जाएंगे यहां जहंडा दिखाने धक्का मुकी करते हैं कि हमारे सायोग से और उनके जो चववी होंगे जिनको चववी अबन बोलते हैं जो यह फेस्विक टूटर में पाल करते हैं ठेक आईडी वाल यह नेते तो भी छेत रहें यहां जिसको अपन लीजर्स बोलते हैं कि जो लीड करें जो जनमुद्दों को उठाए जो लोगों के साथ संखर्थ करें और एक राजनीती सी परे जो बिक्ति संखर्थ करें उसका यहां सब्था भाव है विसाउलाल जी हुआ करते से तो वो स डवलाप्मेंट के नाम पर जीती कर रहे हैं वागी चुकि वो बेसिक निता थे तो वो सड़कों पर संखर्थ करते थे उनकी एक मर्याद आए भी है कि आज वो सरकार में मंत्री हैं तो सड़क में नहीं कर सकते हूँ लिगर इसके पहले वो संखर्थ करते थे आम जन तक चलते थे और आप सरकार में मंत्री हैं तो उन से भी मेरा निवेजन है कि कम सिकाम मिस मुद्द्ब को आपको आप उनके सरकार भारत सरकार तो बितकत रूप से उस पत्र पत्रा चार टूटर हैंडिल और यह फेस्बुक के अलावा मैं तो उनसे मांग करूंगा कि क्योंकि और हुआ है यहाँ वो पले बढ़े हैं एक चीछ जानते हैं यहां कि लोगों की उन्नी गरीवी नजजी से देखी है यह रोगों समस्चाइए नजजदी से देखी है तो अपनी या ट्रह कारकम बनाएं दिल्ली जा करके और मानी पदान मंतری जी शीजिय से और पांकि तो कों एक और भी मामला आया कोत्मा में जो जुड़ा हुआ इस चेत से फर्जी भर्ती सिविलियन्स का इस मामले को लेकर के काफी जो है तो चर्चाओं का भीचाय बना हुआ था कई लोग जो है तुछ में लेकिन इसका असल दोसी जो है तो आप कीसे मानते हैं कि क्या यहां पर अस तो समयदन सिल मुद्ध उसको आपने उठाया मद्वेद सरकार ने राजनगर छेतर में तीन नगर परश्द कठन किया डोला बंगमा डूमर कशार अब यह उनके लिए कमाई का छेतर हो गया जो वहां के नेता थे जो हां के अधिकारी थे अधिकारी तो एक महरा हो सकते हैं ने उनको दोश जादा नहीं देता अधिकारियों को जो परतमान इसी तिका चल रही है तो बहुत जादा उनको दोश नहीं देता मैं वह एक महरा हो सकते हैं लेकिन दुरुभा की इस बात का है राजकुमार जी कि जिनके छेतर में घटना हुआ है जिस छेतर में वहां अब आप समझ यह कि क्या दोनों दलों के बिना नेताओं के सहमती की यह साथ गाट की यह प्रत्यक्षो यह परोक्षो अलग भी सह है इतना बड़ा घोटाला हो जाना जिसको मिनी व्यापम कहा जा रहा है संभव नहीं है ना तो अजकारी दोसी तो हो सकते हैं लेकिन सब्सक् को भाजपा तेशल ने उठा रही है कि हमारी मुट्र कहते हैं कि साथ देखिया हमारा सरकार है तो हम अपरे सरकार के बिरुद नहीं कर सकते हैं कांग्रेस कि उन्हीं उठा रही है मेरे समझ में नहीं आ रहा है कभी कवारे क्वेस्टन पूशके दाएवाएं से उनके है कि ने इसको उठाया पूशा लेकिन उसका परिणाम कुछ नहीं आना है अब मैं बदाई देता हूँ अध्यक्ष यूद कांग्रेस के गुड़्डू चोफान को उन्हों ने इस मुद्दे को उठाया कई जगे ग्यापन दिया हमारे पत्रकार साथियों ने भी इसको लगतार इसको में लिखा अपनी बाते रखी और अधिकारियों ने गोल मुल जवाब देते हैं कोई घटना कोई घटाला हुआ ही नहीं है कोई समेलियन नहीं हुआ है इस ग्यापन को लेकर कि मुझे बात यारा देखिए लगातार जो हम देख रहा हूं कि पत्राचार हो रहें ठीक है मामला बहुत बड़ा संगीन मामला था इस पर कईयों के उपर गाज गिर सकती थी लेकिन हमने देखा कि जब ग्यापन दिया जाता है तो ग्यापन आज जो जब बहुत सरे लोग तो ऐसे है राजकुमार जी जब सूची हमारे पास आई तो हम लोग देखे कुछ चांग गए भाजपा के बड़ बड़ नेताओं के तीन तीन चाचर बच्चों के नाम जिलेफर के नेताओं के लोगों के नाम और सबसे जो दुरभाग मुन इस्थि कारियाले में जिसके ध्रच्ट से मकबूल खांसाम दो सदस्थि राम से मकालवाई जी और पी काशन्द मिसराजी को अतना हो के सीमो रहे हैं वो पसान के रहे हैं इन लोगों ने सीधे पूरे लोगों को कर दिया सम्मिलियन उसमें और सम्मिलियन हो गए अब आप देखिए तमाम बिरोधों के बाद तमान ग्यापन के बाद यूद कंग्रेश के संगहरसों के बाद मस्वदेश सरकार ने उनका जो भीवाग है ने जांस टीम बनाई और जांस टीम ने अपने जांस ने पाया कि बिना जरूरत के भरतिया की गई जिससे इस निकाए को लाखों कि इतने लाक रुपए का नुकसान हुआ है जिसका सीमो राम सिवा खलवाई जिस पल्कया में थे हूँ विकाश हैंद मिसरा वहां के सची जो बर्तमान में कोई अपने आपको बना लिया है राजिस उपद रिक्षक और कोई बना लिया है लेखा पाल तो वह आनुपातिक रूप से जिम्मेदार इसकी मतलब बसूली की जाने तो आखिर जांच रिबोट माना लिए भरते गलत की गई है तो रिकवरी के लिए लिए उनने तो प्रसम देश्ट है वह भरती अनिरस्त क्यों नहीं की गई नमबर एक नमबर दो वहां के जो ततकाली सरपंच रहे हैं आपने सचे को तो बता दिया जिम्मेदार है अब पंचाय ग्राम स्वराज असनियम के तरहत कारवाही के लिए अशंसा की जाती है और वह सरपंच भी जिम्मेदार है अनुपातिक रूप से लेकिन आज आप देखिए कि वह भरती अनिरस्त नहीं की गई उनको आपने निल गटना थी कि पत्रकारों के साथ जिस तरह के एक बंग्यात मक कहा जाए सीधा सीधा और ऐसा हमने कभी अपने जीवन पर नहीं देखा जो कल की घटना में हमारे सामने आया है तो कुछ ऐसा ही वहां भी महौल था नहीं देखिए दोहजार शुदा के बाद तो इस इत्के ब प्लें की जाश कराते थे कई भार हम लोगों से फ़ून से बात करके और फीड़ लेते थे और कारवाई होती थी और वह चीजाएं अंके संग्यानम हो घटाने काम करते थे आज चितियां ये हो गई हैं कि आज यदि आपने आलोशना किया या किसी योजना से या किसी उनके कार पड़ाली से अपने असे हमसी दिखाई तो उसको आलोशना नहीं माना जाएगा सतुपता का माना जाता है जो सीधी में घटना हुआ ये बेहत निंदनी बहुत गलत की थी तो प्रसम द्रश्टे उन्टी खिलाफ है मामला दर्श किया जाना चाहिए और ये मानवा जिकार का भी मामला है अपराधिक मामला भी है और आपको दंड देने का जिकार नहीं है इस महादेश में कानून है संबिधान है मानी न्याय पालिका है तो दंड करने का अधिकार है आपके पास कारून को लाउ करने का अधिकार है दंड देने का अधिकार मातरी मार न्याय पालिका को है आपने न्याय पालिका कारियों का आपने हैं आपने उनका चारितिक आपने हनंद किया उनका आपने सामाजी के रूप से उनको नीजा दिखाया और तो यह तो पत्रकारों के साथ बद सुलूकी तो मैं तो कई वार्सों से देख रहा हूं क्योंकि एक तरफ सरकारे कहती हैं आपको याद हो कि कमलाद जी आए उन्होंने कहा कि पत्रकारों के साथ अगर दुर्बे वहार होता तो पचास जार उल्पर जुर्माना ऐसे करके और फिर सिवराज सिंग चाहान जी की सरकार बनती है और लगातारा देखा जा रहा कि कई वर्सों से मद्यप्रदेश में जो भी साय किसी की भी सत्ता रही हो पत्रकारों के साथ दूर्बे वहार हुआ है सुब्धाएं एक उर्पर कि देन नहीं लेकिन भोशना है बड़ी- जनता के हिद के खिलाफ है उसको अख़वार में चाहपना चलाना और प्रसासन का और बड़ को भात को लाना हमारा काम नियाई करना नही है हमारा काम काम ए दवाओ बनाना नहीं है और जब आप किसी भी संस्था से आप कुछ आप एक्षा रखेंगे तो आप इसे दिक्कते आएंगे सामने फिर भी डिविया सिंग जब मुखमंत्री से मध्वर्दिश के तो उन्हें एक नियम बनाया था उसके काफी में आपको ब्लत करा दोंगा कि पत्रकारों के खिलाब पत्रकार कि आते हैं उन्हें खिलाब तो आईजी स्थर के एधिकारी से जाच कराने के बाद ही कोई कारवाही कि जा सकती है यह राजपाल जी ने उसको आदेश जारी किया था वह आउका पत्र में उपलत करा दोंगा उसके बाद मानि मुखमंत्री जी ने भी कहा था सिर्णा सिर्ण सब्सक्राइब कि ने खटना हीती है नौना स्था सही न में कुछ लिखा था सीधी घरना हीत तो सब्सक्राइब healthy को पब्लीक बोर्ड देती है वह जंता के मालिक नहीं है वह जंता के सेवकْ हैं असलिक मालिक लोगतर मेंरे जंता है तो अगर हमारी जंताइब आकर आपकी ाइदिकार नहीं है आप उनके अगला साफ को शिकाम करनी चाही है पुलिस उसकी जांज करती ओर जांज करने केगी बाद माननी नीयावले में उसका चलाग पेस करती नीयावले उसके दंड़ देती हम हमेशा समर्थक रहे हैं कि पत्रकारों का कामी थोड़ी है कि किसी बाबार्बारी मामलों में प्रश्चृ कर रहा है, उसका उठाइए स्वागत है आपका, लेकिन उनके बच्के क्या क्या कर रहे हैं, उनका जीवन कैसा है, खाती खाती हैं, क्या खाती हैं, कहां रहती हैं, फिर भी क्वार पह Corn tengaheam yourself. क्यों पुलिस के यह क्दर आख यह करता हूं कि मगाद करता हो कि है यह विद्ध कर आए मामला दजगराई एक नजीर बने प्रदेस में यह लाइन हाजर करनाОक। कोiffs को है है आपने लाइन हाजिर किया इसका मतलब है आपने प्रसंतर्श्चा अपराथ माना तो आप उसकी जांच कराईए टीम बैठाईए जांच कराईए और जो भी उसमें दोसी हो और जो भी बड़े अधिकारी लीप पोत्र हैं उसमें या उसको सनक्षन देना है उस्ताना करand यहां पर रह्वासी नगर्वासी गष्वड़ी वो बोडर हर ही सती में जो है था आप लोग यहां पर गया है तो क्या पर गणता से एहां के नेताओं से सब्सक्राख सुदू है और तो यहां से बड़े-बड़े मोडनता नीता निख लेए जिस्टिश आड़ी सुकुला साब यहां चुनाओ लड़े दुर भाग था कि उचुनाओ हार गए यहां से कुमर साब यहां से एमेले रहे बड़े कुमर मरगेंसिन साब इसके बाद यह छेत्र आरक्षीत हो गया उसके बाद जी कुछ अच्छे लोगों नहीं हाँ पर नितित किया और 2008 में जब यह सीट सामान हुआ को अतना भी सांतवा छेत्र तो लोगों बड़ी अपेक्षाई थी क्योंकि हम लोग यह जो नई पुढ़ी की लोग हैं जिन लोगों ने उस दोर को नहीं देखा सा सामान क कि लागिती कैसी होती है तो बरी उस्च्डा थी और तमांतर यह की सपनें देखे थी कि अब हमारा से समान हो गया है कि єहां गी सद्दाइं बढ़ेंगी यहां पर स्वास्ट का सभधास होगा इस फैक्षा ने उच्टे इसे बनेंगई बच्चों को रोजगार मिलेंगे फैक्ट्रिया लगेंगी बड़े से उद्धंते लगाए जाएंगे तो सरकारी नवकरी सब सबको संभव नहीं है तो जब इसे हैं माली ये छोटा सखटना मतर हो मापकूं बेलस्पन अब उसके लिए भूम आपने अध्गान किया अब तेरा सो पशास हेकर हेक्टियर जमीन आपने अध्गान किया ऑने पहने दाम पर पशेतर हजार रुपे एकर से करके दो लाख रुपे एकर तक का आज उस पूर अगर माली यह वहां फैक्ट्रि लग जाती माली यह जो तेरह सबीस मेगावाट का जो पावर प्लान लगन लेकिन एक पूरी एक साजिस के अतहत यहां कि उसमें नेता भी सामिल थे हैं कभी आप दरिकार्ट भीवापा आपसे बात कर सकते हैं उसमें नेता लोग भी सामिल थे हैं आज वो जमीन अध्गान हो गया वो ट्रांसफर हो गए हिंदुस्तान पावर पजट के नाम पर लोग जब बात करते हैं हम तो हम से हम दें तो आप से जमीन लियर नहीं है जमीन जिसके अब उससे बात करिए तो अगर कोई अच्छा नेता यहां पर होता हो कि हम लोग सपना देखा था कि सामान सीट होगा तो बड़ा नेता यहां पर आएगा जबनी बात सदन में आएगी अपनी बात भारसकार सामी भी रखेगा किसी माध्यम से तो एक डबलाप्मेंट होगा रोजगार के उसर बिक्सित होंगे तो वह सपना तो चकना चूर हो गया 2008 से ले करके 2000 अभी अठारा तक तो आज आप देख लिए रोजगार की शेत्र में पूरी दरह से कोईल आजय बंद हो रही है तो आने वाला स्वें में इस चाहिका होंगी ट्रेने बंद हैं इसे का सधन यहां है नहीं यहां एक पशली जमीन है तो जो जो ललके पके आ रहा हैं जो नई प्ड़िया को देख लिए और ब्रतार अठारा तक जा कि कॉली कर दो यहां जाती धर्म का फैक्टर कभी नहीं रहा और ऐसे से लोगों प्रिशनाव जीता है जिनके मुश्किल से पूरे बिसान सवाब में सब्सक्राइब सब्सक्राइब के लेकिन वो यहां के मेले बने हैं तो जाती बात कभी नहीं था लेकिन आज एक नई दौर अब चल रहा है तो अब है किवल जहर खोलें काम और उन बच्चों को रुजगार से जोड़ने के इस्थान पर उनको एक उनमाद में लगा देना कुछ नारे बुलवाना उनको एक क दौर तो दोमान चैत के लिए ले लिए एक बात करना चाहते हैं कि शेट की विकास के लिए अपना योगदान निभाये और अपनी बात रखें अब लोगों का मानना यह है कि भाई साहब अभी चुनाव का समय नजदीक नहीं है इसलिए हम चांट वाइट है कि इस जवाब से आप संदुष्ट है अगर किसी ने ऐसा जवाब दिया तो बहुत दुरुफाग पूर्ण है नेता का काम है निससे तो करना और चुनाव थीख है नेता का अपना मातो का अन्शाह होता है और सब ही अधिकार है लोगत तंत्र में तो चुनाव ठीक है लेकिन यह कहना कि चुनाव नहीं है चल्फे हम सांत बैट है यह बहुत दुरुफाग पून है जिनने भी जिस नेता के निंदा करता हुँ मैं उनको ऐसा नहीं कहना चाहिए नेता का काम ही है आम जनता के जुड़ी मुद्दों को ले करके संखर्थ करना सासन से प्रसासन से उचित मंच पर अपनी बात रखना जब कोई न सुने तो सड़क मिया करके गांधी बाजी तरीके से अपनी बात को सत् हैं लोगों को सिच्छा की अच्छी होने चाहिए एक डलका हमारे कोतमा आथ यूखरियन पढ़ने गया ना कि मतूं सुनी है अब हमारे पर दो तो कितना कश्ट भीता हम लोगों को जब तक नहीं आप आया हूँ आज पताइए आप इस महादेश में ये स्थितिंद्रिमित क्यों है यूक्रेन जैसार चार कोड़ों के अबादी वाला देश इस महादेश के बच्चों को पढ़ा रहा है कम पैसे पर लेकिन हम अपने चाहिए ना हमारे प्रदेश में मिखिल कालेज हैं अब देखिजी क्या सित्य हो रही है तो जब तक बच्चों को अच्छी सिक्षा नहीं मिलेगी और आजादी का मुख उद्देश ही यही था हमारे नेताओं का कि जो उनका सोसन हो रहा है जो उनके स्रम का दुर्पयों कि पढ़ने ने दिया रहा है तो जो भी आजाती के अंदोन में लड़ाई लड़े हैं बड़े बड़े नेता सब विदे से पढ़े लोग है सक्षम लोग संपन्द लोग थे उस टेम में सरदार पटेल साहब हो गांधी जी हो निहरू हो बावा साहब हो अमेडगर जी या सु उत्यागने के सुब सुब्धा इस लेक हम यहां हमारे देशाजाद होगा तो उनको हम अच्छी सिक्षा देंगे अच्छी स्वासुब्धाएं देंगे आज आप देख लिए इस ट्रेन की बात आप करिए कि पता है सरकार को कि अगर माली यह दो जाल लोग यात्रा कर रहे हैं टेर में तो उसमें सो दो सुलोग डॉलोटी होंगे यह पता है सरकार को यह पता है कि कुतमा से अगर वहां किराया सोला रुपिया है साडोल का तो घाटा है लेकिन सरकार काम करना है कि हमारा गरीब बेक्ति भी यात्रा कर ले आप टैसे बढ़ाईए आपका इस लगज आ रहा है तो उसके लिए होना ची नहीं जा रहा है थका काते हो तो उकसे पचीतर पहुंच जाए वह यह उद्देश थी मलब है अजादी के पुरे ठीम का वो पूरी तरे चकना चूर हो गया है वह अपना उद्देश से हम खोसों दूर हो गए हैं आज है हमारे यहां का य यह इसृदिया है कि उसरेश के अब टि अब कर्देश है और यहां पर जो है तो उसमेरी चारशं को ले करके लगातार हमारा स्थी सामने कुछ ऐसी ही मुद्दो को है तो लेकर कर के लगतार हमारे आपके सामने आते रहे हैं इसके सांथ प्विराम देना चाहूंगा और ऐ अगली करी में हमारी पुलकात फिर होगे मैं राज हमारी विश्यक्रमा धन्यवाद।